नमस्कार दोस्तों, कोई व्यक्ति परिवाद दर्ज करवाने के लिए अगर न्यायालय में प्रार्थना पत्र दे और उस प्रार्थना पत्र की जानकारी अगर Proposed Accused यानी जो प्रस्तावित आरोपी हैं, क्योंकि प्रार्थना पत्र देते ही कोई व्यक्ति आरोपी नहीं बन जाता है, प्राइमा फेसाई कोई भी केस उसके अगेंस्ट मेड आउट नहीं होता है जब तक के 204 crpc में आदेश जारी ना हो जाए। तो क्या अगर कोई व्यक्ति प्रार्थना पत्र देता है और उसकी जानकारी प्रस्तावित आरोपी को हो जाए तो वह प्रतिरोध करने के लिए, अपना पक्ष रखने के लिए न्यायालय में उपस्थित हो सकता है। उपस्थित होने का मतलब अपने अधिवक्ता के द्वारा ही। पूरी जानकारी आज मिलने वाली है आपको इस वीडियो में। वीडियो पर अंत तक बने रहें और वीडियो पर एक लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करके रखें। फ्रेंड्स, जब भी कोई एप्लीकेशन दी जाए कंप्लेंट दर्ज करवाने के लिए, तो प्रार्थना पत्र जब न्यायालय में दिया जाता है, न्यायालय उसे कंप्लेंट में अगर दर्ज कर देती है तो आगे 200 crpc, 202 crpc की प्रोसीडिंग्स होगी, इसके बाद बहस होगी, फिर तलबी आदेश जारी होगा 204 crpc में, या अगर ग्राउंड नहीं है तो court 203 crpc में परिवाद को रद्द भी कर सकता है। अब अगर जो Proposed Accused हैं यानी जिन्हें आरोपी बनाया गया है, उन्हें प्रस्तावित आरोपी ही कहा जाता है, क्योंकि प्राइमा फेसाई उनके अगेंस्ट कोई भी केस मेड आउट नहीं होता है जब तक 204 crpc की प्रोसीडिंग्स हो न जाए, जरिए समान तलबी आदेश उनके विरुद्ध जारी ना हो जाए, उनको तलब ना कर लिया जाए न्यायालय के द्वारा। तो क्या उस सिचुएशन में जो प्रस्तावित आरोपी हैं उन्हें न्यायालय में उपस्थित होकर अपना प्रतिरोध करना चाहिए, अपना बचाव करना चाहिए, अपना डिफेंस रखना चाहिए? फ्रेंड्स, इस संबंध में ऑनरेबल इलाहाबाद highcourt के भी, ऑनरेबल supremecourt के भी बहुत से जजमेंट हैं। इंटरलोकेटरी ऑर्डर माना जाता है, अंतर्वर्ती आदेश होता है, और जब प्राइमा फेसाई आपके अगेंस्ट कोई केस मेड आउट ही नहीं है अभी तक, तो आप अपना बचाव डिफेंस कैसे करेंगे? अगर मान लीजिए आप अपीयर हो जाते हैं, अपनी बात रखते हैं, तो court आपकी बात सुने, ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, क्योंकि यहाँ पर नेचुरल law justice का जो प्रिंसिपल है वो अप्लाई नहीं होता है, क्योंकि आपके अगेंस्ट अभी कोई केस मेड आउट नहीं है। अब बहुत से केसेस में लोग अपीयर हो जाते हैं, अपना बचाव पक्ष रखते हैं, परिवाद court खारिज कर दे, 203 crpc में court परिवाद को खारिज कर दे ऑन मेरिट, लेकिन इस ग्राउंड को लिखाते हुए कि ये तर्क दिए गए प्रस्तावित आरोपी के अधिवक्ता द्वारा, और वह व्यक्ति रिवीजन में चला जाए। अगर रिवीजनल court को ये लगता है कि भाई इसमें जो ऑनरेबल highcourt के, supremecourt के जो जजमेंट्स हैं उनके अगेंस्ट मजिस्ट्रेट ने ऑर्डर पास किया है, तो उस ऑर्डर को सेट साइड करते हुए और दोबारा से सुनने के लिए रिमांड बैक कर देगा मैटर। और अगर मान लीजिए रिविजनल court भी उस आदेश को यथावत रखती है तो ऑनरेबल हाई court उस पर इंटरवीन कर सकती है और उस आदेश आधार पर उन दोनों आदेश को क्वेश्चन करते हुए प्रोसीडिंग्स को रिमांड बैक कर सकती है। जब तक आपके अगेंस्ट 204 crpc में आदेश का जारी न हो जाए, इशू प्रोसेस ना हो जाए, आपको अपना प्रतिरोध करने का कोई वैसे राइट नहीं है। इंटरलोकेटरी ऑर्डर होता है, अंतर्वर्ती आदेश होता है, जिसकी कोई अपील नहीं हो सकती है, और जब ऑर्डर फाइनल नेचर का हो जाता है उसके बाद ही आप इसका रिवीजन फाइल कर सकते हैं। मीन्स अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए कंप्लेंट दर्ज करवाने के लिए प्रार्थना पत्र दे, तो आप उस प्रार्थना पत्र को चैलेंज नहीं कर सकते हैं जब तक 204 crpc की प्रोसीडिंग्स ना हो जाए। अगर 203 crpc में कंप्लेंट खारिज हो जाता है तो कंप्लेनेंट रिवीजन में जा सकता है। 204 crpc में अगर अलाउ हो जाता है तो उस आदेश को जो Proposed Accused थे अब एक्यूज्ड हो गए, वो चैलेंज कर सकते हैं। बट उससे पहले Proposed Accused को कोई राइट नहीं होता कि वो अपीयर हो या उस एप्लीकेशन को चैलेंज करें या, अ, बीच में ही वो अपनी बात रखें, अपना डिफेंस करें, क्योंकि प्राइमा फेसाई उनके अगेंस्ट कोई केस मेड आउट नहीं है। तो ये एक वास्तविकता है। ऑनरेबल इलाहाबाद हाई कोर्ट का जजमेंट इसमें है, Father Thomas versus state of UP, और भी बहुत सारे जजमेंट्स हैं। मैं अगर कोट करूंगा तो बहुत से जजमेंट हैं। तो ये ध्यान रखिए कि जब भी अगर परिवाद में जब तक तलबी ना हो जाए, जो एक्यूज पर्सन है वो ऑलरेडी अपना डिफेंस नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये प्रोविज़न के अगेंस्ट होगा। इसीलिए जो जजमेंट आते हैं उनमें स्पष्ट कर दिया जाता है कि क्या कंडीशंस हैं, कैसे फॉलो अप होगी, कि बहुत सी बातें law में नहीं है तो वो जजमेंट से ही उसमें इंटरप्रिटेशन का मैटर होता है, जजमेंट के थ्रू ही उसको क्लियर किया जाता है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतनी जानकारी। आगे नई जानकारी आपको फिर से मिलेगी इस चैनल पर। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखना होगा। Thank you.